Shahrukh Khan ने मंगलवार को अपनी अपकमिंग फिल्म पठान का ट्रेलर शेयर किया है। वहीं साउथ इंडस्ट्री के सुपरस्टार ने इस पर comment करते हुए रिट्वीट किया है। तमिल और तेलुगु इंडस्ट्री के Ram Charan और थलापति ने इसे ट्विटर पर रिपोस्ट किया है। वहीं शाहरुख ने उनका शुक्रिया किया है। उन्होंने Ram Charan को ऑस्कर के लिए शुभकामनाएं देते हुए अपनी एक ख्वाहिश जताई है। वहीं किंग खान ने थलापति vijay के ट्वीट पर उन्हें डिलिशियस दावत देने के लिए कहा है। साउथ सुपरस्टार Ram Charan और थलापति vijay ने bollywood के किंग खान को उनकी अपकमिंग पठान के ट्रेलर रिलीज होने पर शुभकामनाएं दी है। वहीं शाहरुख ने जवाब दिया, thank you so much my mega power star Ram Charan. जब आपकी आरआरआर टीम भारत में ऑस्कर लाएगी तो प्लीज मुझे इसे टच करने देना। आरआरआर ने ऑस्कर में बेस्ट सॉन्ग कैटेगरी और चौदह अन्य कैटेगरी में इसे शॉर्टलिस्ट किया गया है। ऑस्कर के लिए फाइनल नॉमिनेशन का ऐलान 24 जनवरी को की जाएगी। Ram Charan और जूनियर एनटीआर स्टार आरआरआर को अमेरिका में बहुत पसंद किया गया है। हॉलीवुड के नामचीन हस्तियों ने इस फिल्म को लेकर एक्साइटमेंट दिखाया है। थलापति vijay ने ट्वीट किया, शाहरुख सर और टीम को पठान के लिए शुभकामनाएं। शाहरुख ने जवाब दिया, धन्यवाद मेरे दोस्त vijay, आप इस विनम्रता की वजह से ही थलपति हैं। चलो जल्द ही डिलिशियस दावत के लिए मिलते हैं। पठान, जिसमें दीपिका पादुकोण, जॉन अब्राहम, डिम्पल कपाड़िया और आशुतोष राणा भी हैं, 2023 में bollywood की पहली बड़ी रिलीज है। यह फिल्म 25 जनवरी को हिंदी, तमिल और तेलुगु में रिलीज होगी।